पटना में इन दिनों तेजस्वी यादों का बंगला बेहत चर्शा का विशे बना हुआ है कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादों ने इस बंगले को खाली करने में 18 महीने लगा दिये हैं और सुप्रीम कोट की आदेश के बाद में बंगला खाली हुआ सबसे बड़ी बात यह है कि तेजस्वी का बंगला फाइव स्टार होटल को भी मात करता है तेजस्वी द्वारा जब यह बंगला छोड़ा गया तो इसे उप मोख्य मंत्री शुशिल कुमार मोधी को आवंटित किया गया और जब उन्होंने प्रवेश किया तो इसकी भविता देखकर हैरान रह गए बंगले के बारे में बताया जाता है कि इसमें पूजा रूम, बातरूम, वार्डरोब और हर कमरे में एर कंडिशनर लगे है मुख्य भवन में 35 और कारेले में 11 एर कंडिशनर लगे सबसे बड़ी बात यह है कि लगभग 25 से 30 करोड रुपे खर्च करने के बाद इस बंगले की सजावट की गई थी बंगले का हर पातरूम लगभग 10 लाख रुपे का बना हुआ है बंगले की लान में होटलों की तरह 3 तालाब बनाये गए कुल मिलाकर गरीबों के हित की बात करने वाले लालो यादों के बेटे तेजस्वी यादों के बंगले ने सबको हैरान करकी रख दिया